सरकार की तरफ से गरीबों को दिये जाने वाले खाद्यान में बड़ी गर-बड़ी सामने आई है। पांच महा से राशन नहीं मिलने पर दुकान के सामने ही गामीनों ने जम कर प्रदशन किया। हित्गराईयों ने दुकानदारों पर गरीबों का राशन बेचने का आरोप लगाया है। अमर पार्टन के ग्राम जिन्ना में इस्थिस शास की उस्चित मुलकी दुकान के बाहर बढ़ी संख्या में 31 होकर हित्गराईयों ने हंगामा किया। इनका आरोप है कि दुकानदार के दौरा बीते पांच माह से इन हित्गराईयों को राशन का वित्रन नहीं किया गया है और दुकान में भी ताला लटका रहता है। इनकी शिकायत भी इस्थानी जनपरतिनियों ने जिम्मेदार अधिकारियों से की लेकिन कोई सोद लेने वाला नहीं है। हित्गराईयों ने बताया कि उनकी पर्ची तो काट ली गई मगर आज तक उनको राशन नहीं मिला। गरीब ग्रामीनों को बाजार से महंगे दामों में राशन खरीना पड़ रहा है। वहीं उचित मुलिक के दुकानदार पर राशन बेशनी का भी आरोप हित्गराईयों ने लगाया है। इस मामले पर SDM ने जाँच की बात कही। मेरे पास जनपर सदर से जिनना मेरे साथ भी मिले थे और उनका आविधन भी मुस्तक्राप्त हो गया है। यद्द्यप की यह संबव नहीं है कि पांच माह से राशन न मिला हो। हाँ कुछ हित्गराही अगर बचे भी है तो उनको हम सूची बद करेंगे। इसके लिए मैंने जेयसो को और नायम तसिलार को कल मोके पे भेजा है। आप चाहें तो आप भी मोके पे रहे करके कारवाई देख सकते हैं। आप देख रहे है दखल्यूर।